हाई फ्रेंट्स आप लोग कैसे हैं आपका अपना चैनल साहिल एजुकेशन प्वाइंट में आपका स्वागत है आज हम लोग बात करें बिहार इंवर्सिटी बीए पार्ट थर्ड पॉल्टिकल साइंस ऑनौर्स पेपर फीप्त जिसका इंपोर्टेंट कोश्चन है आपके एक्जाम के लिए सेशन होगा 2020-23 दोस्तों इसका एंसर आपको जहां से भी मिल सके उससे खोज करके याद कर लें चले दोस्तों हम लोग शुरू करें कोश्चन पहला कोश्चन है बिकास सिल देशों में लोग प्रशाशन की भूमिका का बिसलेशन करें दूसरा कोश्चन लोग प्रशाशन के अध्यन में ब्यवस्था उपागम का परिक्षन करें अथवा लोग प्रशाशन के अध्यन के सास्त्रिय उपागम की भी वेचना करें तीसरा कोश्चन है लोग प्रशाशन के छेत्र की भी वेचना करें अथवा लोग प्रशाशन की समस्याओं की भी चौथा कोश्चन है, स्वतंत्र नियामकिय आयोग से आप क्या समझते हैं, इसकी प्रमुख विशेस्ताओं की विवेचना करें, अथ्वा स्वतंत्र नियामकिय आयोग पर एक निवन्ध लिखें. पाँचवा कोश्चन है, एक संतुलित बजट के सिधानतों की ब्याख्या करें, अथ्वा भारत में बजट बनाने की प्रकिरिया का परिखन करें. छठा कोश्चन है, लोक निगमों की विशेस्ताओं येवम गुण दोशों की विवेचना करें. साथ्वा कोश्चन है, संगठन से आप क्या समझते हैं, इसके सिधानतों की विवेचना करें. आथ्वा कोश्चन है, भारत में प्रशाषन में जन संपर्क के महत्व की विशलेशन करें, अथ्वा भारत में प्रशाषन पर संसदिय नियंतरन के विवेचना करें. नौ नंबर का कोश्चन है लोक प्रशाषन और नीजी प्रशाषन में अंतर अस्पस्ट करें दसवा कोश्चन है छेत्र मुख्याले संबंध का वर्नन करें अथवा प्रसिक्षन के उद्यश्च एवं प्रकारों की भी वेचना करें आथवा पोस्ट कार्व की ब्याख्या करें दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा वीडियो को लाइक करें शेर करें चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन का बटन दबा दें जैसे कि जो भी वीडियो में अप्लोड करें सबसे पहले आप तक पहुंच सके अब हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे तब तक लिजय हिंद जय भारत